अगर आप अभी भी Schengen visa हासिल करने की कोशिश में हैं और आप इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश में बैठे हुए हैं, Schengen visa नहीं लग रहा किसी भी कंट्री का, तो Romania और Bulgaria बहुत ही बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। जो इंसान जर्मनी में या किसी और शेंजन कंट्री में आना चाहता है तो ये आपके पास अभी लास्ट मौका है। डिटेल आप लोगों के साथ A to Z में शेयर करने वाला हूँ। अगर आपने अभी भी वीज़ा अप्लाई ना किया तो आने वाले दिनों में Romania और Bulgaria भी रिस्ट्रिक्शन लगा देंगे। फिलहाल उन्होंने दरवाजे आप लोगों के लिए अभी खोलने हैं और खोलने लगे हैं। एनीवे, एक एक चीज़ आपको अपडेट करता हूँ, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और अपने टॉपिक पे आते हैं।
और Instagram और फेसबुक का पेज आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जी Bulgaria and Romania closer to full Schengen membership. और अभी इसका मतलब क्या है ये आप खुद भी देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, अपनी स्टडी कर सकते हैं। बाकी मैं तो आपको बताने ही वाला हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, ये थोड़ी देर पहले ही अपडेट हुई है और इसमें सबसे ज़्यादा हाथ है हंगरी का। जैसे कि आपको पता होना चाहिए, यहाँ पे एक एक चीज़ लिखी हुई है कि Bulgaria और Romania कुछ ही देर पहले, कुछ ही महीने पहले Schengen zone में इंटर हुए हैं। पहले ये सिर्फ EU का हिस्सा थे और EU क्या है, यूरोप का हिस्सा आसान लफ्ज़ों में, लेकिन शेंजन एरिया में नहीं थे, Schengen zone का हिस्सा नहीं थे। तो Bulgaria और Romania दोनों ही अभी शेंजन का हिस्सा बन चुकी हैं, लेकिन फिर भी कुछ रिस्ट्रिक्शन अभी भी थी। जैसे कि आप अगर Bulgaria और Romania से बाय प्लेन ट्रैवल करते हैं तो नो वरीज़, आप कर सकती हैं। लेकिन अभी भी अगर कुछ लोग बाय रोड ट्रैवल करते हैं तो वहाँ पे चेकिंग का, बॉर्डर कंट्रोल एरिया का बहुत ही ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन वो लगाते हैं, ताकि जोन से भी इलीगल लोग हैं वो आगे ना आ सकें। और इस बीच में जिनके पास लीगल स्टेटस था या है, उनको भी प्रॉब्लम होती है जब वो Romania या Bulgaria से आगे ऑस्ट्रिया में या हंगरी में या जर्मनी की तरफ वो मूव होना चाहते हैं या फिर ट्रैवल करना चाहते हैं। तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन थी। और अभी हंगरी ने इन दोनों कंट्री की बातें मान ली हैं, ठीक है, Romania और Bulgaria की, क्योंकि इनका मुतालबा ये था कि जैसे दूसरे लोग शेंजन कंट्री का हिस्सा बन जाते हैं तो इतनी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन नहीं होती, बॉर्डर कंट्रोल नहीं होते इतने ज़्यादा, तो प्लीज़ हमें भी ये वाली फैसिलिटीज़ और सहूलत मुहैया की जाए, जिससे हमारे कंट्रीज़ के लोगों को दूसरे कंट्रीज़ में जाने के लिए आसानी हो, जो कि बनता भी है। और इसी वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट की थी नीदरलैंड ने, ठीक है। नीदरलैंड आपको पता है शेंजन का बहुत ही एक माना जाना एक कंट्री है। तो नीदरलैंड ने थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शन लगाई थी कि नहीं अभी नहीं, अभी जितना चल रहा है आपको हमने जितना दे दिया उतने में आप खुश रहें। लेकिन ये काफ़ी सालों से इनकी मेहनत थी रोमानिया और Bulgaria की, तो इस वजह से हंगरी भी अभी इनकी सपोर्ट में आ गया है, जर्मनी भी मान चुका है, क्योंकि जर्मनी तो पूरे यूरोप का एक थंब है ना, आप एक पिलर बोल सकते हैं, ठीक है, एक दीवार बोल सकते हैं। तो जर्मनी भी अभी मान चुका है और इसी वजह से हंगरी की सपोर्ट की भी वजह से अभी ये चीज़ें आसान हो जाएंगी जो लोग Bulgaria में रहते हैं और जो लोग रोमानिया में रहते हैं। अभी यहाँ पे उन्होंने आप लोगों के लिए चैलेंजेस एंड प्रायोरिटीज़ एक एक चीज़ बताई है। इसमें ये आपको बताया है कि अगर कोई इंसान ट्रैवल करता है रोमानिया या Bulgaria में, मिसाल के तौर पे अगर आपका ताल्लुक़ इंडिया पाकिस्तान से है और आप Schengen visa लेके रोमानिया का अप्लाई करते हैं और आप रोमानिया में आ जाते हैं, तो आप इजीली अभी आगे भी आ सकेंगे। इनका मुतालबा ही यही है कि हाँ, अगर किसी इंसान का Schengen visa Romania या Bulgaria का लगता है तो वो आगे भी मल्टीपल कंट्री में ट्रैवल इंसान कर सके। तो ये एक बहुत ही बड़ी अपडेट है, बहुत ही बड़ी Good news है, क्योंकि अगर आप जर्मनी फ्रांस का वीज़ा अप्लाई करते हैं तो उसमें आपको रिस्ट्रिक्शंस भी मिलती हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि benefits for Schengen visa holders, ये आप खुद भी अगर आप स्टडी करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, इसमें एक एक चीज़ उन्होंने मेंशन की हुई है। तो ये एक बहुत ही बड़ी Good news है कि full Schengen membership for Bulgaria and Romania would also expand travel options. और इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि सारी की सारी फ़ायदेमंद हैं आप लोगों के लिए। तो ये आपको भी करना क्या है, आपको जर्मनी फ्रांस का वीज़ा अप्लाई नहीं करना, स्विट्ज़रलैंड का नहीं करना। आपको अगर Schengen visa अप्लाई करना है तो आप रोमानिया का करें या Bulgaria का करें, क्योंकि अभी ये आपको वीज़ा दे भी सकते हैं, ठीक है। अभी इनका रिजेक्शन रेट थोड़ा कम है, क्योंकि जो ही ये सारी चीज़ें ओके हो जाएंगी तो रोमानिया और Bulgaria भी अपना स्टैंडर्ड थोड़ा सा हाई कर लेगा, जैसे कि दूसरे कंट्रीज़ ने किया हुआ है। तो इस वजह से आपको जितनी जल्दी हो सके अभी अपना वीज़ा अप्लाई करना है, क्योंकि अगर आप अभी अप्लाई करेंगे तो आपको Schengen visa Romania या Bulgaria का मिल सकता है। और आप खुद यहाँ पे देख सकते हैं कि उनका फोकस ही ये है कि अगर किसी इंसान का रोमानिया या Bulgaria का Schengen visa लगता है तो उनको दूसरे नेबरहुड कंट्री में जाने की भी इजाज़त ईज़िली दी जाए, क्योंकि वैसे भी लोग अभी आ रहे हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर किसी इंसान के पास रोमानिया का TRC card है तो बहुत ज़्यादा लोग आए भी हैं रोमानिया से, पुर्तगाल में, जर्मनी में, फ्रांस में काफ़ी लोग आगे आ भी चुके हैं, ठीक है। और जो भी इंसान यहाँ पे आता है तो फिर यहाँ से जाता नहीं है, ये अलग बात है। लेकिन आजकल लोग अगर TRC card रखते हैं रोमानिया का तो वो वहाँ से यहाँ पे यूरोप में आगे बढ़े कंट्रीज़ में फ़्लाई कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ थी जो कि आपको मैंने बता दिया, आप डिटेल से ख़ुद भी स्टडी और पढ़ सकते हैं। तो मैं आप लोगों को ज़ोर क्यों दे रहा हूँ कि जितनी जल्दी हो सके आप वीज़ा अप्लाई करें, क्योंकि कुछ महीने पहले क्रोएशिया भी Schengen zone का हिस्सा बन चुका है और क्रोएशिया का स्टैंडर्ड अभी और ज़्यादा बढ़ भी गया है और क्रोएशिया बहुत ज़्यादा लोगों का वीज़ा रिजेक्ट भी कर रहा है। तो इसीलिए अभी ये Romania और Bulgaria ये नए नए अभी Schengen zone का हिस्सा बने हैं, तो आपको चाहिए कि आप इन्हीं का वीज़ा अप्लाई करें।
इससे आपकी प्रोफाइल भी अच्छी हो जाती है, आपके वीज़ा पे स्टैम्प्स भी हो जाती है। क्योंकि जिन लोगों की ट्रैवल हिस्ट्री और बैंक स्टेटमेंट है उनको तो किसी भी कंट्री का वीज़ा मिल जाता है, चाहे वो कनाडा का अप्लाई करें, अमेरिका का करें, जर्मनी का करें या फ्रांस का करें। लेकिन जिन बेचारों की प्रोफाइल इतनी अच्छी नहीं है और वो अगर वीज़ा अप्लाई करते हैं तो उनको रिजेक्शन का सामना भी करना पड़ता है। इसलिए आपको चाहिए कि आप छोटे से स्टार्ट करें, छोटे कंट्री से स्टार्ट करें जो उनसे नए नए अभी Schengen zone का हिस्सा बने हैं। आप खुद ही ये सारी चीज़ें रीड भी कर सकते हैं, आप देख सकते हैं कि क्या क्या लिखा है। तो इस वजह से Romania और Bulgaria में आपको अप्लाई करना चाहिए। अगर यहाँ पे आपका वीज़ा हो जाता है तो समझ लें आप आगे किसी भी कंट्री में ट्रैवल के लिए ऑफिसली जा सकते हैं। बाकी बेस्ट ऑफ लक, दुआ में याद रखें।